नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो प्यारे साथियों, मेरा नाम है आकाश और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel A to Z study में। और प्यारे साथियों, आज की वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा क्लास थर्ड मैथ की बुक maths Mela का chapter number 2 toy joy. इससे पहले हम लोग इस चैप्टर को शुरू करें, मेरी आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Some childrens are making animals and bird faces on old boxes, cans and papers. क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि कुछ बच्चे हैं जो कि पुराने डिब्बे पर, पुराने कैंस पर, पुराने कागज़ों पर जानवरों के चेहरे बना रहे हैं, जानवर और पशु पक्षियों के चेहरे बना रहे हैं। तो उसमें पहली लड़की क्या कह रही है? Look at my bottle, I made a puppy on it, it has wide ear. लड़की क्या कह रही है कि भाई मेरी बोतल को देखो, मैंने इस पे एक पपी यानी कि पिल्ला बनाया है, इसके कान कितने चौड़े हैं। अब ये लड़का क्या बोल रहा है? I made a cat face on a cuboid, it has long whiskers. मैंने क्यूबॉइड यानी कि इस शेप के डब्बे पर एक बिल्ली का चेहरा बनाया है, देखो इसकी मूछें कितनी बड़ी बड़ी हैं। अब तीसरा लड़का क्या कह रहा है? I made a pig face on a box, it has narrow eyes. मैंने इस बॉक्स पर सुअर का चेहरा बनाया है, देखो इसकी आंखें कितनी पतली पतली हैं। और आखिरी में जो लड़की है ये कह रही है I made a paper, sorry I made a bird face on a cone, look at its pointy beak. क्या कह रहा है? ये कह रही है कि मैंने एक कोन शेप के आ, आकार वाले डब्बे पर चिड़िया का चेहरा बनाया है, देखो इसकी चोनदार चोंच। Let us do use old boxes, cubes and cuboids and bottle cylinder, do you craft work, draw faces on them. देखो क्या कह रहा है कि आपको पुराने डिब्बों को लेना है, जो मेरे क्यूब, क्यूबॉइड, सिलेंड्रिकल जैसे भी शेप में आपको उनको लेना है और उस पर अलग अलग जानवरों के चेहरे बनाने होंगे। ठीक, जानवर के क्या चाहो तो आप अपना भी चेहरा बना सकते हो, आपकी इच्छा है। ठीक है, चलिए इससे पहले मेरे प्यारे बच्चों हम लोग इस पार्ट में, इस चैप्टर में और आगे बढ़ें, मैं आप लोगों को अलग अलग शेप्स क्या होते हैं, उनको क्या बोलते हैं, ये सिखा देता हूँ। इससे हमको चैप्टर में आगे बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। ठीक है दोस्तों, चलिए तो अभी आप लोग ये जो डिब्बा देख रहे हो इसको हम लोग क्यूब बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Cube, C U B E, cube. Cube की क्या खासियत होती है कि ये मेरा स्क्वायर शेप का होता है, लेकिन ये थ्री डी स्क्वायर होता है। मतलब इसको देख के आप बता सकते हो कि हाँ ये डिब्बा है। ठीक है, स्क्वायर मेरा ऐसा होता है, जबकि क्यूब मेरा कैसा होता है, थ्री डी शेप में होता है। मतलब आप इस डिब्बे को देख के बता सकते हो कि ये मेरा क्या है, डिब्बा है, ठीक। ये देखो ये थ्री डी शेप का है तो इसको क्यूब कहेंगे, ये सिर्फ मेरा नॉर्मल टू डी यानी टू डायमेंशनल है तो इसको हम कहेंगे स्क्वायर। ये फर्क होता है, ठीक। अच्छा, ये है मेरा क्यूब। ये जो लंबा वाला है, रुको कहाँ गया ये, ये जो मेरा लंबा वाला क्यूब शेप का होता है इसको बोलते हैं क्यूबॉइड। क्यूब की खासियत ये होती है कि उसके सारे साइड्स बराबर होते हैं। क्यूबॉइड में जो साइड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, लंबे छोटे होते हैं, ठीक है। क्यूबॉइड में मेरे शेप्स कैसे होते हैं, लंबे छोटे होते हैं। जैसे ये हो गया मेरा क्यूबॉइड, ठीक, ये हो गया मेरा क्यूबॉइड। चलिए सिलेंडर, देखो ये जो मेरा ऐसा गोल सा शेप है, ऐसा घुमा हुआ, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिलेंडर बोलते हैं। इस वाले शेप को हम लोग सिलेंडर बोलते हैं, जिसके दोनों तरफ क्या होते हैं, ऐसे गोल गोल सर्कल टाइप के होते हैं और बीच में ऐसी लंबी सी ट्यूब प्रकार की होती है, ठीक। इसको हम लोग कोन कहते हैं, जो कि मेरे ऐसे शेप की होती है, एक तरफ पतली और नीचे से मेरी गोल, नीचे से मेरी कैसी गोल, इसको हम लोग बोलते हैं कोन। अगर मैं नीचे से गोल ना करके ऐसे बराबर बना देता हूं तो ये मेरा ट्रायंगल बन जाएगा, लेकिन अगर मैं ऐसे इसको गोल कर रहा हूं तो ये होता है कोन, ठीक, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको दो तीन शेप बता दिए हैं। क्यूब कौन सा होता है, ये वाला जिसके चारों तरफ बराबर हों, क्यूबॉइड जो मेरे बड़े छोटे हों वो, और कोन जो कि मेरा सिलेंडर शेप का, सॉरी कोन कह रहा हूँ, कोन जो कि मेरा एक तरफ से चौंदार होता है और नीचे से गोल होता है, और सिलेंडर जो कि मेरा दो तरफ से गोल होता है और बीच में लंबा सा ट्यूब होता है, ठीक है। समझ गए ना, समझ गए कि नहीं समझ गए? ठीक, देखो अगर आप इस चीज़ को समझ जाओगे ना कि कौन से शेप को क्या कहते हैं, यकीन मानो आपका चैप्टर यहीं पे खत्म, क्योंकि इस चैप्टर के अंदर मेनली यही है, शेप्स के ही ऊपर ये पूरा चैप्टर है। चलिए, what do you draw on their faces, आपने उनके चेहरे पे क्या ड्रॉ किया, तो वो क्राफ्ट वाला है जो कि ऊपर यहाँ पे मैंने आपको बताया था, ये आप कुछ भी बना सकते हो, ठीक। देखो यहाँ पे क्या है, एक लड़की है जया, उसने क्या किया, उसने रॉकेट बनाया इस तरीके से। आपको बताना है कि उसने कौन कौन से शेप्स का यूज किया, तो भाई गिनो और लिख दो। तो पहला है क्यूब, तो उसने कितने क्यूब का यूज किया है, एक दो, एक क्यूब ये हो गया, एक क्यूब ये हो गया, दो क्यूब हो गए। भाई मैंने आपको बताया क्यूब क्या होता है, ऐसा क्यूब मेरा ऐसा शेप होता है जिसके चारों साइड आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं इस तरीके से। ये हो गया मेरा क्यूब, ठीक। क्यूबॉइड, क्यूबॉइड मैंने आपको बता रखा है, ये भी क्यूब जैसा ही होता है, बस फर्क ये है कि इसके चारों साइड्स बराबर नहीं होते हैं, इस तरीके से। ये हो गया मेरा क्यूबॉइड, ठीक है, ये हो गया मेरा क्यूबॉइड, ठीक। कोन एक तरफ चोन और नीचे मेरा गोल गोल, सिलेंडर दो तरफ गोल और बीच में मेरी ट्यूब, ठीक। इन शेप्स को एकदम दिमाग में बैठा लो। तो भाई क्यूब कितने हैं, एक दो, दो क्यूब हैं। क्यूबॉइड कितने हैं, क्यूबॉइड दिख रहे हैं, एक दो तीन चार, चार क्यूबॉइड हैं। कोन कितना है, सिर्फ ऊपर एक कोन रखा हुआ है। सिलेंडर कितना है, बस ये एक मेरा बड़ा सा सिलेंडर है, तो ये हो गया इसका आंसर, ठीक।
दो चार एक एक। चलिए, what shape is between red cuboid and yellow cuboid. क्या कह रहा है कि भैया रेड क्यूबॉइड और येलो, रेड क्यूबॉइड ये है, येलो क्यूबॉइड ये है, इसके बीच में कौन सा शेप है? तो ये है मेरा सिलेंडर। कौन सा है? सिलेंडर शेप है। What shape is on the top of orange cylinder. Orange cylinder के ऊपर कौन सा शेप है? तो देखो इस डायग्राम में हमारा ऑरेंज, अच्छा ये रहा, ऑरेंज के ऊपर कौन सा शेप है मेरा? Cube. What shape is under pink cone. Pink cone यानी गुलाबी कोन, इसके नीचे कौन सा शेप है? तो ये भी मेरा क्या है? क्यूब। ठीक है, तो क्यूब लिख दो, इसमें भी क्यूब लिख दो, क्यूब। लो हो गया इसका आंसर। चलिए, collect objects to make a house. क्या कह रहा है? आपको चीज़ों को इकट्ठा करना है हाउस यानी कि घर बनाने के लिए। Name the shapes and talk about their faces and edges. आपको शेप्स के नाम लिखने होंगे, साथ ही में उनके कितने किनारे हैं, कितने उनके साइड्स हैं, ये भी लिखने होंगे। Which are straight and which are curved. कौन कौन से स्ट्रेट यानी कि सीधे हैं और कौन कौन से कर्व्ड यानी कि ऐसे मुड़े हुए हैं। Also describe how the shapes have been arrange. साथ ही में आपको ये भी बताना है कि आपने शेप्स को किस तरीके से अरेंज किया है। What part of shape can you see from a distance. और आपको शेप का कौन सा हिस्सा दूर से दिखाई दे रहा है। तो भाई घर बनाने के लिए बहुत ही आसान है, आप एक ऐसा क्यूब या क्यूबॉइड कुछ भी ले लो, उसके ऊपर एक कोन रख लेना इस तरीके से, ठीक, बन गया घर, खत्म कहानी, इन दोनों से हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Devika went to the shop and bought a toy engine. Devika दुकान गई, उसने टॉय इंजन ये खरीदा। Here is Devika's toy engine, it has many part, count and fill. ये है देविका का टॉय इंजन, आपको इसके जो अलग अलग हिस्से उनको गिनना है और नीचे भरना है। क्या कह रहा है? रेड सिलेंडर, कितने रेड सिलेंडर हैं भाई? एक ही रेड सिलेंडर है, वन भर दो। येलो कोन, येलो कोन कितने हैं? एक दो, दो हैं, दो भर दो। ग्रे क्यूबॉइड, ग्रे क्यूबॉइड कितना है भाई? एक ही तो है, एक भर दो। ब्लू क्यूब, ब्लू क्यूब कितना है? एक ही है भाई, तो एक भर दो। खत्म कहानी, और कुछ नहीं करना इसमें। चलिए let us discuss. Here are some more toys from the toy shop. यहाँ पे खिलौनों की दुकान से थोड़े और खिलौने हैं। They are made up of different shapes. ये अलग अलग शेप्स यानी अलग अलग आकार के बने हुए हैं। What shape are used in these toys. इन खिलौनों में कौन से शेप का इस्तेमाल किया गया है? तो देखो भाई, ये तो कौन है, ये सिलेंडर है, ये मेरा सर्कल है या फिर इसको स्फीयर भी कह सकते हो कि गोल है, और ये मेरा क्या हो गया, सिलेंडर हो गया। ये मेरा सर्कल है, ये कौन है, ये दोनों, ये मेरा क्या हो गया, सिलेंडर हो गया। क्यूब, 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 क्यूबॉइड और ये हो गया मेरा क्यूबॉइड। ठीक है, तो ये मेरे शेप्स हैं सारे।
Jaya made some house using different shape. Jaya ने कुछ घरों को बनाया अलग अलग शेप का इस्तेमाल करके, इस तरीके से आप देख सकते हो। वैसे काफ़ी अच्छा घर बनाया नहीं इसने, देखने में बढ़िया लग रहा है। Try to build such houses, towers, rocket etcetera using different shape available around you. क्या कह रहा है, आपके आसपास जो शेप्स मौजूद हैं उनका इस्तेमाल करके आपको अलग अलग चीज़ें बनाने की कोशिश करनी होगी, जैसे कि घर, रॉकेट हो गया, टावर हो गया, जो चाहे आप बना सकते हो, जो भी आपको आसपास मिल रहा है उससे भी बना लो। Note that a cube is a special type of cuboid. एक चीज़ ध्यान देना कि जो क्यूब होता है वो एक खास प्रकार का क्यूबॉइड होता है। देखो इसमें ना मैं आपको एक पॉइंट, बहुत ही अच्छा पॉइंट है ये, याद दिला देता हूँ। जो स्क्वायर होता है ना उसको रेक्टेंगल के तौर पे ले सकते हो, लेकिन रेक्टेंगल को कभी भी स्क्वायर के तौर पे नहीं ले सकते हो। क्यूब को आप क्यूबॉइड के तौर पे ले, ले सकते हो, लेकिन क्यूबॉइड को कभी भी आप क्यू, क्यूब के तौर पे नहीं ले सकते हो। ये दो पॉइंट्स अभी आपके लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब आप हायर क्लासेस में जाओगे तब आपको पता चलेगा कि इस, इन दो पॉइंट्स का कितना ज़्यादा यूज़ होता है। खासकर जो रीजनिंग के क्वेश्चंस होते हैं ना उसमें ये अक्सर आ जाता है। चलिए, let us play, construct and describe. Ask students to sit in a group of four and और फाइव। क्या कह रहा है कि आपको बच्चों से बोलना है कि वो चार और पाँच के समूह में बैठ जाएं। In each group one student select any three shapes and put them together. Her group में एक बच्चा कोई भी तीन शेप्स को चुनेगा और उसको साथ में रखेगा। The student then describe the sequence of construction and other students have to build the same without seeing the original one. अब जो बाकी बच्चे हैं ग्रुप के वो बताएंगे कि भाई ये जो शेप बना है ये कैसे बना है, मतलब किस सीक्वेंस में पहले क्या रखा, फिर क्या रखा, फिर क्या रखा। और जो दूसरे ग्रुप के बच्चे हैं उनको सुन के बिना देखे बनाना होगा। ठीक, मान लो ऐसा स्ट्रक्चर एक बच्चे ने बना लिया, तो आप बताओगे कि पहले सिलेंडर रखा है फिर कोन रखा है। बच्चों को बिना देखे, सॉरी पहले क्यूबॉइड, पहले क्यूबॉइड फिर सिलेंडर फिर कोन। जो बाकी ग्रुप के बच्चे हैं उनको बिना देखे क्यूबॉइड, सिलेंडर, कोन सबको सही ऑर्डर में लगाना होगा। अगर लगा लेते हैं तो ठीक नंबर मिलेंगे, पॉइंट मिलेंगे उनको। अगर नहीं लगा पाते हैं तो भैया बल्ले बल्ले हो गई उनके। तो let children take turn and play the game in the group. आप क्या कर सकते हो, बच्चों को बारी बारी इस गेम को ग्रुप में खेलने के लिए बोल सकते हो। तो लो भाई चाहो तो खेलो, वैसे अच्छा मज़ेदार गेम हो सकता है ये गेस करने वाला। हाँ जी, let us do, can you find the shapes in the classroom. क्या कह रहा है कि क्या आपको ये शेप, ये सॉरी ये शेप्स यानी ये आकार कक्षा में कहीं पे दिख रहे हैं। तो अभी तो आप वीडियो देख रहे हो तो सीधी सी बात है आप घर पे बैठे होगे, तो आपको घर में क्या इनमें से कोई शेप दिख रहा है? कोई शेप दिख रहा है? अपने आसपास एकदम पूरा सिर घुमाओ और देखो, अगर इनमें से कोई शेप दिख रहा हो तो लिख लो। जैसे कि अभी देखो आप लोग फ़ोन पे देख रहे होगे वीडियो, तो फ़ोन का शेप कैसा होता है, क्यूबॉइड होता है। हो सकता है आप लैपटॉप पे देख रहे हो उसका भी शेप क्यूबॉइड ही होता है, ठीक है ना। और हो सकता है अभी गर्मी का मौसम है तो आप लोग आइसक्रीम खा रहे हो तो कोन में आइसक्रीम खा रहे होगे, बॉल तो घर में होगी, है कि नहीं। और सिलेंडर, गैस वाला सिलेंडर वो हो गया। और क्यूब के शेप का क्या हो सकता है, क्यूब के शेप का रबर नहीं, रबर तो क्यूबॉइड शेप की होती है। अगर आप रबर को बीच में से काटते हो ना तो वो क्यूब बन जाएगी, लेकिन वो क्यूबॉइड होती है। क्यूब शेप का, अच्छा पासे, लूडो खेलते हो कि नहीं खेलते हो? तो लूडो के जो पासे होते हैं डाइस, वो हमारे क्यूब शेप के होते हैं, ठीक। चलो ये उसे जो है क्वेश्चन है, ये सब आपको देख लेना अपने हिसाब से। चलिए जी, तो यहाँ पे ना एक गेम टाइप का दे रखा है, इस तरीके से आपको खेलना है। यहाँ से शुरू होगा, फिर इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, वापस से फिर इधर आएगा और फिर ऐसे वापस यहाँ तक आके फिनिश होगा, ठीक है। चाहो तो आप लोग खेल सकते हो। वैसे ये बुक में है तो इसके लिए आपको बुक की ज़रूरत पड़ेगी, अगर बुक नहीं है तो फिर भाई आप इन पेजों को प्रिंट करवा सकते हो, आ, लेकिन बुक हो तो ज़्यादा बेहतर है। आई थिंक अब तक बुक आ गई होगी। चलिए अच्छा ठीक है, अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, in what ways are the shape same, in what way are they different. आपको बताना है कि किन तरीकों से ये जो मेरे शेप्स, ये जो मेरे आकार नीचे दिए हुए हैं ये सेम है और कैसे ये मेरे डिफरेंट हैं, ठीक। तो देखो पहली चीज़ तो ये कि सारे शेप क्या है, थ्री डी हैं, थ्री डी। देखो पहले तो थ्री डी टू डी में फ़र्क समझ लो, हालांकि ये मेरा टू डी है, ये मेरा टू डी है, नहीं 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 ये नहीं होगा, ये सारे थ्री डी नहीं है, ये सारे थ्री डी नहीं है, ये थ्री डी है, ये थ्री डी है, ये थ्री डी है, ये थ्री डी नहीं है। वैसे हो भी सकता है अगर इसमें थोड़ा सा इस तरीके से मैं इसको कर दूं तो थ्री डी देखने में लगेगा, ठीक है। और स्फीयर तो भाई हर तरफ से आपको देखने में टू डी ही लगता है। चलिए ठीक है, ये थ्री डी है। चलो तो ये सारे के सारे थ्री डी हैं। सामान्यता की बात करूं तो देखो इसको बनाने में लाइंस का यूज़ हुआ है, इसमें भी लाइंस यूज़ हुई हैं, इसमें भी लाइंस यूज़ हुई हैं, इसमें भी लाइंस हैं। बस क्या है कि यहाँ पे ये कर्व है, ये कर्व है, ये कर्व है, सॉरी ये कर्व है, ठीक है। तो इस तरीके से मेरे हैं। फिलहाल सबके मैं नाम बता देता हूँ। ये है सिलेंडर, ये है क्यूब, ये है कोन, ये है सर्कल या फिर इसको स्फीयर भी कह सकते हो, ये है क्यूबॉइड, ठीक है। चलो नाम लिख देता हूँ यार, ये बहुत ज़रूरी है। सिलेंडर डी ई आर, ये हो गया क्यूब, ये है कोन सी ओ एन ई, ये है क्यूबॉइड और ये है सर्कल स्लैश स्फीयर। अगर थ्री डी है तो इसको स्फीयर पढ़ोगे, अगर टू डी है तो इसको आप सर्कल पढ़ोगे, ठीक। अभी मैंने जो नाम लिखे हैं उसको आप पॉज करके लिख लो कहीं पे, बहुत जरूरी है बच्चों। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्या करें, लुक एट आर डाई, ये जो पास है इसको देखो, the face have one two six dot, इसके जो साइड्स हैं उसमें एक, एक से लेकर छः तक की मेरे क्या होते हैं, डॉट बने होते हैं। What number is on the face opposite to number one, क्या कह रहा है, एक के उल्टा क्या होता है। देखो जो पासे होते हैं ना, इसमें जो नंबर है वो उल्टे होते हैं, यानी कि सबसे छोटा नंबर होता है एक, तो इसके उल्टी तरफ यानी दूसरी तरफ सबसे बड़ा नंबर होगा, और पासों में सबसे बड़ा नंबर क्या होता है, छः।
फिर है दो, दो मेरा सेकंड पोजीशन का नंबर होता है, तो इसके उल्टा सेकंड लास्ट होगा जो कि होता है मेरा पाँच, ठीक। तीन के लिए भी सेम लॉजिक, तीन के उल्टा क्या होगा, चार होगा, ठीक है। What pattern do you notice, आपको इसमें कोई पैटर्न नजर आ रहा है? तो चलो भाई पैटर्न देखने की कोशिश करते हैं। एक से छः हो रहा है, एक छः पाँच का डिफरेंस, पाँच से दो तीन का डिफरेंस, और चार से एक, सॉरी चार से तीन एक का डिफरेंस। देखो दो पैटर्न है। पहली चीज़ तो ये कि अगर मैं इनको माइनस करता हूँ तो यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे एक है, मतलब माइनस टू हो रहा है। पहला पैटर्न तो ये। और दूसरा पैटर्न यहाँ पे हमारा ये है कि अगर आप इनको ऐड कर देते हो, ये पाँच है, ये चार है, अगर आप इनको ऐड कर देते हो तो ये भी सेवन है, इसको ऐड करोगे तो ये भी सेवन है, इसको ऐड करोगे तो ये भी सेवन है। तो पैटर्न क्या है कि सबको ऐड करने पे सेवन आ रहा है, ठीक। चलिए ये हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर एट, क्या कह रहा है, in what order is this model build, किस तरीके से इस मॉडल को बनाया होगा। तो सबसे पहले तो ये नीचे वाले क्यूबॉइड लगे होंगे, फिर ये वाला क्यूब लगा होगा, क्यूबॉइड सॉरी, फिर ये सिलेंडर रखे होंगे, उसके बाद ये वाला क्यूबॉइड लगा होगा, ठीक, और फिर ये कोन रखे होंगे, और आखिरी में ये स्टेप्स लगा दिए होंगे या फिर पहले लगा दिए होंगे, ठीक है। तो इसका क्या होने वाला है सीक्वेंस, ये होने वाला है कि पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ठीक, इस तरीके से। चलो, what shape do you join if, sorry what shape do you get if you join cube and a cuboid. क्या कह रहा है, अगर मैं क्यूब और क्यूबॉइड को जोड़ता हूं तो मुझे कौन सा शेप मिलेगा, इस तरीके से बस के जैसा कोई शेप मिलेगा, ठीक। How many cubes are use to make this shape. अब ये बच्ची कह रही है कितने क्यूब का इस्तेमाल हुआ इस शेप को बनाने के लिए, चलो गिन लेते हैं। तो एक दो तीन, ठीक है, और इससे मुझे पता चला कि पीछे तीन लगे हुए हैं, यानी कि एक दो तीन, रुकिए रुकिए रुकिए, तीन ऐसे हैं और तीन ऐसे हैं, तो थ्री, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, पीछे है नौ, ठीक है, इधर गिन लो नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और बीच का सोलह, तो सोलह हो गए टोटल, सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, तो टोटल कितने, इक्कीस क्यूब्स का यूज हुआ इस शेप को बनाने के लिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर नाइन, क्या कह रहा है, in how many different way can you join three cubes, कितने अलग तरीकों से आप तीन क्यूब्स को जोड़ सकते हो। तो स्ट्रेट लाइन में लगा दो, या फिर एक के ऊपर एक ऐसे रख दो, ठीक है, या फिर तो एक के ऊपर एक ऐसे रख दो और एक साइड में रख दो। हम लोग बहुत तरीके से तीन क्यूब्स को लगा सकते हैं। नेक्स्ट है मेरा question number ten, name the shape used in these model, describe how shapes are arrange to make them. देखो क्यूबॉइड, क्यूबॉइड, ये सारे क्यूबॉइड हैं, ये सारे क्यूबॉइड हैं, ठीक है। पहले तो ये कि सारे सारे क्या हैं, क्यूबॉइड हैं। आपको बताना कैसे अरेंज किया गया है। तो पहले तो ये नीचे वाले क्यूब को रखा है, फिर ऊपर के इन दो क्यूबॉइड्स को रख के इसके ऊपर एक क्यूबॉइड रख दिया, बस ऐसा शेप हो गया। फिर यहाँ पे क्या किया कि भाई क्यूबॉइड्स को इस तरीके से लगा दिया और फिर ऊपर ऐसे लगा दिया, ठीक, इस तरीके से ये भी बने हुए हैं हमारे।
चलो नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्या कह रहा है? Use six dice to make the following shapes, यानी कि आपको छह पासे दिए हुए हैं, आपको उन छह पासों का यूज करके इन शेप्स को बनाना होगा। तो पहला है क्यूबॉइड। देखो पासों से क्यूबॉइड बनाना बहुत आसान है। क्या करो, छह के छह पासों को ऐसे लगा दो, एक दो तीन चार पाँच और ये हो गया छः, ऐसे लगा दो इस तरीके से। लो क्यूबॉइड बन गया कि नहीं बन गया? बन गया ना। टावर, हमें टावर बनाना है, बहुत आसान है। एक काम करो, छह के छह पासों को ऐसे लगा दो, एक के ऊपर एक, एक दो तीन चार पाँच और ये हो गया छः। ठीक है, ये लो, ये हो गया छः। ठीक, ये वैसे मैंने हाथ से ड्रॉ किया तो उतना अच्छा बना नहीं है, आप लोग बढ़िया से ड्रॉ करना अच्छे से, प्यारा सा। चलो लास्ट क्या है, any other shape of your choice. अब आप अपने चॉइस का, अपने पसंद का कोई भी शेप बना सकते हो। तो प्यारे बच्चों, ये मेरे इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन था। इसी के साथ में मेरा जो चैप्टर नंबर टू है ये पूरा कंप्लीट हो गया है। I hope आप लोग को ये पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो जाने से पहले मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम लोग मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।